तो इसमें भी बहुत है जी।
और फ्लावरिंग की अगर मैं बात करूँ ना, हमारा टारगेट क्या है इस डेमो के अंदर, हमें यही चाह रहे हैं भी इस जो हमारा आज का ये एक्सपेरिमेंट है जो अभी आप देख पा रहे हो भी इसके अंदर हम
बढ़िया। हम्म। जी। ये ये टंडा खोल के दिखा दो, क्योंकि कई बार फार्मर को ऐसा लगता है कि ये इसमें से काना निकला है, सुंडी निकली आई, तो किसी काम का नहीं है ये टेंडा।
नहीं नहीं, ये बिल्कुल साफ आपके सामने है। हम देखते हैं फेसबुक वगैरह पे वो आती है, पाकिस्तान में ये चल रहा है वो चल रहा है।
हाँ।
अगर ऐसा कुछ चल रहा होता, कुछ होता तो वो कहेंगे कहीं पहुंच जाते, अपने से तो बुरे हालात हैं उनके देश के अभी हर एक चीज़ के अंदर।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
तो ऐसा कुछ भी नहीं है। एक ये जो डेमो है वो हमारा north India hitech cotton demonstration है इस सीज़न का। इसमें हम जो भी एडवांस टेक्नोलॉजी cotton के अंदर अभी चल रही है उसके बारे में मैं आज आपको बताऊंगा। वो बाकी हमने करके देखी है। हम मैं आपको कहता हूँ भी हमें उम्मीद है भी ये आपका 12 से लेकर 15 क्विंटल एक एकड़ से cotton है वो निकलेगा कपास।
हमें तो बहुत अच्छा है। डेमो प्लॉट है, प्रैक्टिकल प्लॉट है, ये गवर्नमेंट के लिए और फार्मर के लिए, दोनों के लिए।
ये ये दोनों के लिए, सबके लिए, जो भी कपास से जुड़े जो लोग हैं ना उन सब के लिए है भी।
जी।
अगर इस तरह के अगर हम एफर्ट हम मिल के कोशिश करते हैं सब लोग तो ये सब पॉसिबल है।
जी।
अगर एक सच्चाई बताता हूँ आपको, थोड़ा इस हाइट को आप कम, क्योंकि मैं बिल्कुल डोली के बीच में ही है, क्यारियों के बीच, इनके डोलियों के बीच में हूँ, तो थोड़ा हाइट मेरे से ज़्यादा दिखेगी, पर एक्चुअल में अगर हाइट की बात करूँ तो लगभग ये इतनी है।
जी। जी। हाँ, दो चार प्लांट में आप बॉल सेटिंग भी दिखा दीजिए, जैसे इसमें देखिए बहुत मज़ेदार बॉल सेटिंग है।
इसमें पूरा बोल सेट देखिए पूरा। और मैं सभी किसानों को इस वीडियो के थ्रू अनुरोध करूँगा कि जो भी कपास से जुड़े जो भी लोग हैं, चाहे बीज कंपनी के हैं, पेस्टिसाइड कंपनीज़ के हैं, चाहे जो कपास से रिलेटेड कोई भी अपना बिजनेस करते हैं या टेक्सटाइल के जो भी लोग हैं और जो किसान हैं, मैं सबसे अनुरोध करूँगा कि आप यहाँ आइए।
हाँ।
ये गिंदड़ा के अंदर है, तहसील इसकी रानिया लगती है, ज़िला सिरसा लगता है, वहाँ आइए। मेरा नंबर अभी आई सक आपकी स्क्रीन पे दिख ही रहा आपको, इस पर कॉन्टैक्ट करके भी आप अपॉइंटमेंट अपनी बुक करके और आप आ सकते हैं। और इसको आप आंखों से देखिए, बताना एक अलग चीज़ होती है, आप आके देखिए।
जी। ਜੀ।
मैं आपको कहता हूँ भी आपको एक नई ऊर्जा मिलेगी भी हाँ कपास में अभी जान है, वो वाला मामला नहीं है जो आप सोच रहे हैं।
ਕਿਸਾਨ ਭਰਾਵੋ, ਅੱਜ ਦੀ ਵੀਡੀਓ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਦੱਸ ਦਿੰਦਾ ਵੀ ਲੰਬੀ ਹੋਣ ਵਾਲੀ ਹੈ। ਇੱਥੇ ਇੱਕ ਡੈਮੋਸਟ੍ਰੇਸ਼ਨ ਦੇ ਤੌਰ 'ਤੇ ਸਾਊਥ ਏਸ਼ੀਆ ਬਾਇਓਟੈਕ ਟੈਕਨੋਲੋਜੀ ਦੇ ਨਾਲ ਕਈ ਹੋਰ ਵੀ ਕੋਲੈਬੋਰੇਸ਼ਨ ਹੋਏ ਨੇ, ਜਿੱਥੇ ਨਰਮੇ ਦੀ ਖੇਤੀ ਦੇ ਉੱਤੇ ਇੱਕ ਪ੍ਰੈਕਟੀਕਲ ਟਰਾਇਲ ਹੋ ਰਹੇ ਨੇ। ਉਹ ਡਰਿਪ ਦੇ ਕਰਕੇ ਹੋ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿ ਸੁੰਡੀ ਕਰਕੇ ਝਾੜ ਘਟਿਆ ਜਾਂ ਵਿਲਟ ਕਰਕੇ ਝਾੜ ਘਟਦਾ ਹੈਗਾ, ਆਪਣੀ ਫਸਲ ਆ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਝੁਲਸ ਜਾਂਦੀ ਹੈਗੀ ਆ, ਜਾਂ ਉਹ 'ਤੇ ਕੋਈ ਫੰਗਲ ਰੋਗ ਆਉਂਦਾ, ਰੂਟ ਰੋਟ ਆਉਂਦਾ, ਜਿੰਨੀਆਂ ਵੀ ਸਮੱਸਿਆਵਾਂ ਹੈਗੀਆਂ ਜਿਹਦੇ ਕਰਕੇ ਨਰਮੇ ਦੀ ਖੇਤੀ ਦਾ ਏਰੀਆ ਘੱਟ ਰਿਹਾ ਹੈਗਾ। B T three, B T four, B T five ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਚੱਲ ਰਹੀਆਂ ਹੈਗੀਆਂ। ਇੱਥੇ ਕੀ ਗੱਲਬਾਤ ਹੋਈ ਹੈ? ਜੇਕਰ ਤੁਸੀਂ ਨਰਮੇ ਦੀ ਖੇਤੀ ਕਰਦੇ ਸੀ ਜਾਂ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ, ਜਾਂ ਤੁਹਾਡਾ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਸਮੇਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਸ ਖੇਤੀ ਦੇ ਬਾਰੇ ਇੰਟਰਸਟ ਖਤਮ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈਗਾ, ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਵੀਡੀਓ ਕਾਫੀ ਵਧੀਆ ਜਾਣਕਾਰੀ ਦੇਵੇਗੀ। ਇਹਨੂੰ ਨਿਊਟਰਲ ਹੋ ਕੇ ਦੇਖਣਾ। ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਮੰਨੋਗੇ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜਾਣਕਾਰੀ ਹੈ, ਜਾਂ ਮੈਂ ਵੀ ਮੇਰੇ ਵਰਗਾ ਵੀ ਕੋਈ ਦਿਮਾਗ ਖੋਪੜੀ ਇਹਨੂੰ ਕੋਈ ਦੇਖ ਰਿਹਾ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪਤਾ ਹੈਗਾ, ਤਾਂ ਉਹ ਪਲੀਜ਼ ਇਸ ਵੀਡੀਓ 'ਤੇ ਫਿਰ ਉਹ ਨੈਗੇਟਿਵ ਕਮੈਂਟ ਕਰੇਗਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਆਪਾਂ ਇੱਕ ਨਿਊਟਰਲ ਹੋ ਕੇ ਵੀਡੀਓ ਬਣਾ ਰਹੇ ਹਾਂ।
ਮੈਂ ਜਿੰਨੀ ਮੇਰੀ ਦਿਮਾਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਵਾਲ ਆਏ ਮੈਂ ਸਾਰੇ ਮੈਂ ਪੁੱਛਾਂਗਾ ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀ ਪੂਰਾ ਖੁੱਲ੍ਹਾ ਮੌਕਾ ਹੈਗਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਇਸ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਨੀਚੇ ਆਪਣੇ ਹਰ ਇੱਕ ਵਾਜਿਬ ਸਵਾਲ ਪੁੱਛ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਕਿਉਂਕਿ ਨਰਮੇ ਦੀ ਫਸਲ ਪੂਰੇ ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੁਣ ਲੱਗੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਪੂਰੇ ਵਿਸ਼ਵ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੱਗੀ ਹੋਈ ਹੈ ਤੇ ਲਗਭਗ ਇਕੱਠੀ ਜਿਹੀ ਆਉਂਦੀ ਹੈਗੀ ਆ। ਇਹ ਸਿਆਲਾਂ ਦੀ ਖੇਤੀ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਗਰਮੀਆਂ ਦੀ ਖੇਤੀ ਹੈ, ਬਰਸਾਤਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹਦਾ ਮੌਸਮ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈਗਾ। ਤੇ ਆਪਾਂ ਜਿਸ ਜਗ੍ਹਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਏ ਹੋਏ ਹਾਂ, ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਬਕਾਇਦਾ ਟਾਈਮ ਮਿਲਿਆ ਹੈਗਾ। ਅਰਲੀ ਮਾਰਨਿੰਗ ਆਪਾਂ ਸਵੇਰ ਦੇ ਸਮੇਂ ਫਸਲ ਨੂੰ ਦੇਖਣ ਦਾ ਸਮਾਂ ਸੁਨਿਸ਼ਚਿਤ ਕੀਤਾ ਸੀਗਾ ਤੇ ਆਪਣੇ ਨਾਲ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਹੀ ਵਧੀਆ ਯੰਗ ਪਰਸਨੈਲਿਟੀ ਮੌਜੂਦ ਹੈਗੀ ਹੈ, ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਲੈਅਬੱਧ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਸਟਾਰਟਿੰਗ ਟੂ ਐਂਡ Information ਦੇਣ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਟਾਈਮ ਮੰਗਿਆ ਸੀ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਟਾਈਮ ਦਿੱਤਾ। ਆਪਾਂ ਪੂਰੇ ਡਰੋਨ ਸ਼ੋਟ ਵੀ ਇਹਦੇ ਲੈਤੇ ਹੈਗੇ ਤਾਂ ਕਿ ਫਸਲ ਦੇ ਚਾਰੇ ਕੋਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾਏ ਜਾਣ। ਕੋਈ ਚੰਗੇ ਬੂਟਿਆਂ ਨੂੰ ਮੈਂ ਸ਼ੂਟ ਕਰਨ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਹੈਗਾ ਇੱਥੇ। ਤੇ ਇੱਥੇ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਬੋਰਡ ਲੱਗਿਆ ਹੋਇਆ, ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਾਣਕਾਰੀ ਅਸੀਂ ਬੋਲ ਕੇ ਪੰ ਸਭ ਸਾਫ਼ ਸਪਸ਼ਟ ਭਾਸ਼ਾ ਵਿੱਚ ਦੇਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਾਂਗੇ। ਵੀਰ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਾਈਕ ਦਿੰਦਾ ਹੈਗਾ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਆਪਣਾ ਪਰਿਚੈ ਦੇਣਾ ਆਪਣੇ ਬਾਰੇ, ਆਪਣੀ ਫਾਊਂਡੇਸ਼ਨ ਦੇ ਬਾਰੇ, ਤੇ ਉਹਦੇ ਤੋਂ ਫਿਰ ਬਾਅਦ ਆਪਾਂ ਫਸਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਰੀਆਂ ਕਾਰਵਾਈਆਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਪੂਰੀ ਵਧੀਆ ਨਿਗਾਹ ਮਾਰਾਂਗੇ। ਹਾਂਜੀ।
नमस्कार जी, क्रॉप Information देखने वाले सभी दर्शकों को मेरी तरफ से धन्यवाद और नमस्कार। और आज का इस हमारे जो डेमो है उसके अंदर आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम दीपक जाखड़ है, मैं South Asia biotechnology centre Jodhpur के लिए काम करता हूँ। आज का जो हमने ये डेमो लगा रखा है, जो भी हम एक्टिविटी कर रहे हैं वो प्रोजेक्ट बंधन के तहत कर रहे हैं, जिसको पीआई फाउंडेशन ने सपोर्ट किया है और सीआईसीआर की टेक्निकल गाइडेंस के अंदर हम सारा जो काम है वो कर रहे हैं। ये जो डेमो है वो हमारा North India hitech cotton demonstration है इस सीज़न का। इसमें हम जो भी एडवांस टेक्नोलॉजी cotton के अंदर अभी चल रही है उसके बारे में मैं आज आपको बताऊंगा। वो बाकी हमने करके देखी है, चाहे वो एक क्रॉपिंग पैटर्न ले लीजिए, चाहे आपका इंटीग्रेटेड पेस्ट मैनेजमेंट है, इंटीग्रेटेड डिजीज मैनेजमेंट, या मैं कह सकता हूँ भी फर्टिलाइज़र की मैनेजमेंट है, टाइम की मैनेजमेंट है, अभी एक सब चीज़ों को मिला जुला के एक साइंस के साथ हम एक अच्छी खेती है वो कैसे कर सकते हैं। तो अगर मैं आपको बताऊं, इसके अंदर सबसे पहले बात स्टार्ट करते हैं भी हाइब्रिड कौन सा लगा हुआ है। तो इसमें जो आलमोस्ट किसानों के खेतों के अंदर जो हाइब्रिड लगा उसी में से एक हाइब्रिड हमने चूज़ किया है, जो इस बार किसानों ने ज़्यादा लगाया, जो कि टाटा दिग्गज है।
ਜੀ। ਜੀ। ਜੀ।
उसके बाद में जो स्पेसिंग हमने रखी है, जो एक ड्रिप की स्पेसिंग आती है, जो सब्सिडाइज ड्रिप आती है, वो आपके चार इंटू डेढ़ फीट के ऊपर आती है।
ਜੀ। ਜੀ।
लाइन से लाइन का जो अंतर है वो चार फीट का है, पौधे से पौधे का जो अंतर है वो डेढ़ फीट का है।
ਜੀ।
उसके बाद में इसको जो लगाया है उसकी तारीख है चौदह मई को। ये तारीख आप ध्यान रखना, ये बहुत इंपॉर्टेंट रहेगी।
ਜੀ।
इस तारीख को देखिए, जो भी इसके बारे में आप डिसीजन लोगे इसके बेस पे आपको लेना है।
ਜੀ। ਜੀ।
उसके बाद में बात आ जाती है प्लॉट साइज़ भी, कितना एरिया है ये। ये कोई आधे एकड़ में नहीं है, उससे कम एरिया में नहीं है, पूरा दो एकड़ एरिया है, जो कि मैं मान सकता हूँ भी इंडिया के अंदर इस तरह का इतना बड़ा डेमोन्स्ट्रेशन आपको बहुत रेयर ही देखने को मिलेगा।
ਹਾਂ, ਠੀਕ ਹੈ।
उसके बाद में टोटल अगर मैं प्लांट पॉपुलेशन की बात करूं तो वो भी मैं आपको बता देता हूं भी दो एकड़ के अंदर हमारे पौधे कितने हैं। ये हमने स्पेसिंग से कैलकुलेट नहीं किया, ये हमने लाइन टू लाइन घूम के, क्योंकि लगाने के बाद क्या कुछ प्लांट मिसिंग भी होंगे, उन सबको कैलकुलेट करके तेरह हज़ार एक सौ सात पौधे कुल दो एकड़ में हमारे हैं।
जी। नॉर्मल फार्मर इतने प्लांट एक एकड़ में लगा देते हैं। जी। अगर हम दो ती, तीन पाड़े का चार पाड़े का बिजाई का बात करें तो ये इतने प्लांट फार्मर एक एकड़ में ही लगा देते हैं, ढाई तीन पैकेट एक एकड़ में चले जाते हैं।
भी हाँ। नहीं नहीं ये रहता है, हमने तो एक स्पेसिंग के हिसाब से देखा, फिर उसके बाद में देखा भी कितने प्लांट मिस हुए।
ये चार फुट पे लगा हुआ है और पौधे की पौधे से दूरी डेढ़ फीट है।
हाँ चार फीट के ऊपर लगा हुआ है, डेढ़ फीट है पौधे से पौधे के। जो एक स्टैंडर्ड ड्रिप के अंदर आता है, जो ड्रिपर है जिससे पानी निकलता है वो डेढ़ डेढ़ फीट पे लगा है, तो उसी हिसाब से हमने cotton लगाया है।
हम्म, जी। जी।
और ड्रिप का जो स्पेसिंग आती है वो चार फीट की आती है, तो उसी के हिसाब से हमने इसको है वो लगाया है।
जी।
उसके बाद में इसमें क्रॉपिंग पैटर्न भी किस किस तरीके से हमने लगाया है। आपने जर्नल देखा होगा, एक मशीन से बिजाई होती है जो अभी ट्रेडिशन अपना चल रहा है।
हाँ। जी।
दूसरा हम क्या करते हैं कि मशीन से बिजाई करके उस पर ड्रिप बिछा देते हैं, वो भी आपको पता है। उसके अलावा जैसे हम डोलियाँ बना के उनके ऊपर नरमा लगाते हैं, वो भी काफ़ी अभी चला हुआ है।
हम्म।
तो दो मेथड तो अच्छे तरीके से यूज हो रहे हैं।
हम्म।
उसके अलावा हमने क्या किया कि डोलियों के ऊपर हमने मल्च भी किया, उसके साथ साथ पोली मल्च। अगर बात करूँ पहला फ्लैट बेड, हमने ड्रिप बिछाया, पानी छोड़ा।
जी। हम फसल में ही कहते हैं, यहाँ पे प्लॉट वन लगा हुआ है।
हाँ हाँ
मेरी आपसे एक बेनती है कि आ, आप ठीक है काफ़ी अच्छी महारता रखते हैं इसमें। हम कॉटन क्रॉप को भी दिखाएंगे, प्लॉट को, चार प्लॉट लगे हुए हैं, चारों प्लॉट को भी विजिट करेंगे, लेकिन आप किसी भी अंग्रेजी शब्द, इंग्लिश शब्द का मत उपयोग करें। आप फार्मर को ये समझे कि आपके देखने वाले बहुत टेक्निकल बंदे नहीं हैं, ये रिसर्च के, ये गवर्नमेंट के बंदे नहीं हैं, ये है फार्मर है।
नहीं नहीं
इनको कोई भी शब्द ऐसा ना हो कि वो सुन तो ले, उसको ऐसा लगे मतलब इसका क्या है पता नहीं।
नहीं नहीं ये पूरा मैं आपको सही से बताऊंगा।
जी।
ये हमारा
ये प्लॉट वन है, इसमें क्या क्या हमने क्या किया है
इसके अंदर हमने, अभी आपको अंदर आइए, मैं आपको अंदर दिखाता हूँ पूरा।
जी। चौदह मई वाला नरमा यार ये।
ये चौदह मई को नरमा है, अभी कह रहा हूँ डेट याद रखना आप, जो तारीख है ना बिजाई की वो आप याद रखना उसके बेस पे, नहीं तो क्या हो गया, हो सकता है आपने अप्रैल में कुछ लगा रखा हो कुछ और, तो आपको क्या हाइट उसके जितनी देखने को मिलेगी।
जी। जी। जी।
फिर आपको इसके अंदर बताऊंगा। दूसरे इसके अंदर टिंडे आप ध्यान रखना, टिंडे दिखाऊंगा हर एक ट्रीटमेंट के अंदर कितने लगे हुए हैं, क्योंकि किसान को cotton के अंदर क्या चाहिए, हाइट नहीं चाहिए, पत्ते नहीं चाहिए, कुछ नहीं चाहिए।
जी। हाँ।
हमारा मेन उद्देश्य क्या है कि हमारा मेन उद्देश्य हमें टिंडे चाहिए, टिंडे में अच्छे होने चाहिए, बाकी कुछ भी ना हो।
जी।
तो टिंडे भी आपको दिखाऊंगा और बताऊंगा भी। अगर मैं बात करूं पहले ट्रीटमेंट, जो पहला प्लॉट है हमारा, उसमें हमने बिल्कुल फ्लैट बिजाई है, सीधा बिजाई की हुई है नॉर्मल, कोई डोलियाँ नहीं बनाई हुई।
हाँ। ये इस दूर, इस लाइन से इस लाइन पे चार फुट है, ठीक है।
ये चार फीट का अंतर है पूरा, ठीक है। पौधे से
आपने खेत, हाँ, खेत को जुताई करके तैयार कर लिया
जुताई करके तैयार कर दिया नॉर्मल, जैसे आपके सूखे में।
सूखे में, ठीक है। और ये लाइन पे आपने बीज लगवा दिए, ड्रिप लगवा दी, बीज लगाने के बाद पानी चला दिया।
ये पूरा ड्रिप बिछाया, पानी चलाया, जहाँ जहाँ पानी गिरा, पहले पानी चलाया, पहले पानी चला के जहाँ जहाँ हमें लगा भी हाँ यहाँ ड्रिप का जा रहा है, उस पर हमने बीज है वो हाथ से लगवाया हुआ है।
अच्छा, पहले चलाया, हाँ, ओके, ठीक है जी,
ये पूरी सीधी बिजाई है इसके अंदर, ठीक है जी।
ठीक है
अब मैं आपको दिखाता हूँ भी इसके पौधे के अंदर अगर मैं बात करूँ टिंडों की संख्या की, पहले तो आप देखिए भी पूरा प्लांट स्टैंड,
जी। आगे चले जाइए, हम और प्लांट देख लेते हैं, पूरी फसल दिख जाएगी
भी ये पूरा प्लांट स्टैंड देखिए, भी कितना अच्छा आपको एक प्लांट स्टैंड, जो कि मैं मानता हूँ अभी मैंने पूरे उत्तर भारत के अंदर बहुत सारे गांवों के अंदर गया, चाहे मैं बात करूँ फतेहाबाद, सिरसा, मानसा, बठिंडा, फाजिलका, अबोहर, हनुमानगढ़ और गंगानगर।
जी। हाँ। हम्म। जी, इस बार ज़्यादा गर्मी पड़ने से हाइट तो हुई नहीं।
हाइट भी नहीं हुई, प्लांट स्टैंड भी जो आप कह सकते हैं पौधों की संख्या भी आप जाके देखोगे तो आपको हर खेत के अंदर कम ही मिलेगी। जिले बहुत हैं, काफ़ी ज़्यादा पौधे हैं, वो इस बार गर्मी की वजह से जल गए।
हम्म हम्म हम्म।
और मई में जिनकी बिजाई हुई थी उनके तो मैं कह सकता हूँ भी बहुत ही मतलब बुरे हालात हैं अभी खेत के, हम कह सकते हैं भी एक क्रिटिकल फेज़ के अंदर है cotton अभी।
हम्म।
तो आप इसमें प्लांट स्टैंड देखिए, लगभग मैं मान सकता हूँ भी पूरे के पूरा जो दो एकड़ का हमारा खेत है इसके अंदर नब्बे परसेंट से ज़्यादा की जर्मिनेशन है और सभी के सभी प्लांट बिल्कुल एक स्टैंड आपको अच्छा देखने को मिलेगा।
जी। जी।
अगर मैं बात करूँ क्रॉप की, अगर कनोपी की देखिए आप, बिल्कुल कोई ज़्यादा एक्सेसिव ग्रोथ नहीं है, बिल्कुल सीधा हुआ है।
जी। हम्म।
दूसरी जो इसमें मेन चीज़ क्या है कि आप इस पौधे के अंदर जो टिंडों की अगर संख्या आप देखोगे नीचे से लेकर हर एक पौधे के अंदर, ये आपको अलग अलग जो भी हमने जो एक्सपेरिमेंट किए हैं अलग अलग जो, उसके अंदर ये आपको अलग अलग देखने को मिलेगा।
जी। जी। यहाँ मैं मैं देख रहा हूँ यहाँ cotton पे फ्लावरिंग भी चल रही है, टिंडे भी चल रहे हैं और मच्छर का यहाँ अटैक थोड़ा कम है।
उसके अलावा
यहाँ पे अभी आप हम जो वीडियो बना रहे हैं लगभग ये अगस्त का फर्स्ट वीक है, तो यहाँ पे बाकी अदर फार्मर के ये तो ये कंडीशन है कि यहाँ वाइट फ्लाई बहुत ज़्यादा है, वहाँ ठीक है सुंडी का तो सीन है ही, वो सब जगह थोड़ा कम ज़्यादा कम ज़्यादा है। यहाँ पे क्या सीन है वाइट फ्लाई का?
वाइट फ्लाई अभी बिल्कुल एक कंट्रोल के अंदर है, थोड़ा बहुत देखने को मिलेगी।
जी।
जैसे अगर मैं किसान भाइयों को एक सीधा सा एग्जांपल देता हूँ, हमारे शरीर के अंदर छोटी मोटी एक्टिविटी चलती रहती है किसी न किसी चीज़ की, अगर वो एक लेवल से नीचे है कोई दिक्कत नहीं, उस लेवल से ऊपर जाती है तो हमें डरने की ज़रूरत होती है। तो वैसे क्या है कि सफ़ेद मक्खी अपने को थोड़ी बहुत थोड़ी बहुत दिखती रहती है, जूम भी आपको दिखती रहेगी, हरा तेला भी आपको सीजन में दिखता रहेगा, और हो सकता है जैसे आगे अब बीस अगस्त के बाद में थोड़ी बहुत सुंडी भी है वो भी आपको देखने को मिल सकती है। पर हर चीज़ का एक लेवल है और मैं कह सकता हूँ भी इस दो एकड़ के अंदर अभी वो लेवल से नीचे है।
हम्म। जी, इस प्लॉट में अभी तक की क्या ऑब्जर्वेशन है? मतलब इस प्लॉट में हमने प्लेन में बिजाई कर दी, कोई बेड नहीं डाला, कोई मल्चिंग नहीं किया, कुछ नहीं किया, खादें तो गई होंगी इसमें भी।
ठीक है, हाँ हाँ, इसमें हम जो भी जो खाद का जो शेड्यूल है हमारा वो सारा का सारा हम ड्रिप के द्वारा दे रहे हैं।
जी। ओके।
मुख्य जो हमारी इसके अंदर जो चीज़ है इस डेमो प्लॉट के अंदर वो हमारा है खाद के ऊपर। भी खाद जो भी हम इसके अंदर दे रहे हैं, चाहे नाइट्रोजन है, फास्फोरस है, पोटेशियम है, मैग्नीशियम है या चाहे माइक्रोन्यूट्रिएंट है, कुछ भी है, वो सारा का सारा हम ड्रिप के थ्रू ही दे रहे हैं और उसी का ही रिजल्ट है वो आपको अभी देखने को मिल रहा है। क्योंकि हम जैसे घूमते रहते हैं तो हमने क्या चीज़ देखी कि अभी cotton को जैसे क्या है कि एक साइंस की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। अभी जो भी कुछ चल रहा है वो एक सिस्टम से चल रहा है।
जी।
अभी इस महीने में ये डालना है, इस महीने में हमें ये डालना है, अब पड़ोसी ने अगर ये कर दिया तो अब हमें ये करना है।
हाँ।
एक लेवल की तरफ नहीं जा रही, पौधे की ज़रूरत क्या है उस ज़रूरत को नहीं, क्योंकि ये पौधा बोल नहीं पाता।
हम्म।
हम अपने पे कभी कोई ट्राई नहीं करते ना, कोई भी दवाई हो कुछ भी हो, हम ये सोचते हैं भी यार जब ज़रूरत होगी तभी लेंगे, बहुत थोड़ी ज़्यादा तेज़ हाई डोज गोली दवाई नहीं लेनी है।
जी।
पर ये बोल नहीं पाता, इसको कभी आपका खाना भी तो एक होता है भी सुबह ही खाना है, शाम को खाना है, दोपहर में इतनी रोटियाँ खानी है, अपना एक शेड्यूल होता है।
जी।
वैसे इस पौधे को भी एक ज़रूरत है, ये नहीं कि कभी अगर अपने को कहे भाई सुबह नहीं खाना, आपको क्या ग्यारह बजे देंगे,
जी। हम हम भी अगर ज़रूरत से ज़्यादा खा जाए तो हमारा भी पेट ख़राब हो जाता है, तो अगर इसको ज़्यादा खिला दिया तो ये दिक्कत तो इसको भी होगी।
पेट खराब हो जाता है। और अगर शेड्यूल के मतलब एक तरीके से नहीं खाएंगे टाइम के हिसाब से तो भी दिक्कत करेगा।
हाँ। हम्म। हाँ, तीन दिन का खाना एक बार में नहीं खा सकते।
तीन दिन तो वैसे क्या है कि ये सब जो भी आपने चाहे आप कुछ भी, मैं आपको कहूँ भी कोई भी फसल आप लगा रहे हो उसमें समय का बहुत ज़्यादा महत्व है।
जी।
भी सही समय पे सही दवाई अगर आप डालोगे तो सही रिजल्ट आपको देखने को मिलेगा।
जी। जी।
अगर सही समय नहीं है, सही दवाई नहीं है, सही मात्रा भी नहीं है, तीनों चीज़ अगर नहीं है तो फिर मामला आपका गड़बड़ रहने वाला है, उस तरह का रिजल्ट है वो आपको देखने को नहीं मिलेगा।
जी। जी। हमने प्लॉट वन विजिट कर लिया, आप इसके थोड़े हाईलाइट बता दें भी अब तक का क्या ऑब्जर्वेशन है, उससे बाद फिर हम प्लॉट टू को विजिट करेंगे, उसके भी सेम वैरायटी के हम करेक्टर दिखाएंगे।
इसके अंदर हमें जो हमारी ऑब्जर्वेशन है उसके बेस के इसके अंदर हमें पूरे प्लॉट के अंदर जितने रस चूसक कीट होते हैं, चाहे सफ़ेद मक्खी, जूं, हरा तेला, उसका प्रकोप इसके अंदर हमें बिल्कुल ही कम देखने को मिला है।
हाँ।
थोड़ा बहुत एक बार बढ़ा है, उसके लिए हमने एक ट्रीटमेंट इसके अंदर किया है।
इसके अंदर निराई गुड़ाई हुई है,
इसके अंदर दो बार हमने निराई गुड़ाई का काम है वो कर, हाँ, क्योंकि पहले इसमें कोई समस्या नहीं थी, क्योंकि यहाँ लगातार इस बार बारिश, दो तीन बार बारिश हुई।
सीलर व्हीलर? जी।
बारिश होने की वजह से क्या कि वैसे ड्रिप में पानी चल रहा है पूरा पूरा, तो बीच का जो भी लाइन देखेगी इसमें पहले कोई जो खरपतवार नहीं था, पर जैसे बारिश हुई उसके बाद में खरपतवार थोड़े हो, तो उस वजह से हमें इसकी दो बार निराई गुड़ाई की।
हम्म।
एक बार तो हमने इसके अंदर पावर वीडर चलाया जो हाथ से चलने वाला होता है, वो यूज़ किया, और एक बार हमने इसको मैनुअली जो है वो करवाया।
ओके। जी। मतलब जैसे फार्मर पानी लगाने से पहले यूरिया, डीएपी, सुपर ये ये सब खादें छट्टे में यूज़ करते हैं, छट्टा लगा दिया, पानी लगा दिया या बिजाई कर दी, ऐसा कुछ नहीं हुआ इसमें।
इसमें कोई छिट्टा नहीं है, बस जो भी ड्रिप के थ्रू दे रहे हैं, एक शेड्यूल हमने तैयार किया है।
जी।
जो भी
cotton जो जो कॉटन क्रॉप के लिए सी आई सी आर ने रिकमेंड किया।
हाँ भी cotton क्रॉप को मतलब जो सी आई सी आर की रिकमेंडेशन है, अलग अलग यूनिवर्सिटीज़ की रिकमेंडेशंस है, कुछ और भी जो विदेशों के अंदर भी कुछ लोग कर रहे हैं, सब चीज़ों को देख के हमने और भागीरथ चौधरी जी हैं हमारे साथ, डॉक्टर दिलीप मोंगा जी हैं, डॉक्टर सी डी माई जी हैं, सब ने हमने मिल के पूरा इस पर डिस्कशन किया अभी किस समय क्या हमें ज़रूरत है वो कपास को देनी है, और उसी हिसाब से हम सारा का सारा जो है वो सिस्टम चला रहे हैं।
जी। जी।
हमने एक शेड्यूल बनाया पूरा ड्रिप का, उसमें जो भी वाटर सोल्यूबल फर्टिलाइज़र है वो उसके अंदर यूज़ कर रहे हैं और एक तरीके से दे रहे हैं।
जी। जी।
उसी का ही जो अभी रिजल्ट आपको देखने को मिल रहा है सारा उसी का ही है।
जी। अब मेरा लास्ट क्वेश्चन इस प्लॉट के बारे में कि यहाँ चार प्लॉट लगे हुए हैं, इसका रैंक कौन सा है?
और
ये सबसे बढ़िया है या सबसे दरमियाना, कौन सा रैंक है इसका?
इसको जो अभी तक हमारी ऑब्जर्वेशन अभी तक उसके बेस पे इसको मैं सेकंड रैंक है वो देना चाहूँगा।
जी। सेकंड रैंक, फर्स्ट में कोई और है। चल ठीक है, हम अब दूसरे वाला देखते हैं।
फर्स्ट पे अभी और है वो अभी आपको मैं आगे बताऊंगा, पर
ये प्लॉट नंबर वन था जी, और प्लॉट नंबर टू में जाएंगे, वैरायटी सेम है लेकिन जो फसल को तैयार करने का, फसल को तरीका है उसमें यूज़ किया गया है वो अलग है।
ये
उस प्लॉट में हम जाते हैं क्योंकि अगर हम पूरी क्रॉप को ऐसे कट करके वीडियो बनाते हैं तो मज़ा नहीं आएगा। आपको पूरी क्रॉप देखने का भी मज़ा आएगा और फसल में जितने भी प्लॉट में चेंजेस हुए हैं वो आपको देखने का मौका मिलेगा। ये प्लॉट टू है सर, यहाँ पे रुकिए आप। और इस प्लॉट टू का सेम टाइम सोइंग है और मेथड कौन सा उसके बारे में कहें।
बिजाई बिजाई पूरी की पूरी जो भी है उसकी पूरी की पूरी सेम है। इसके अंदर हमने क्या कि क्यारियाँ बना के उनके ऊपर cotton को लगाया, जो कि काफ़ी किसान पिछले दो तीन साल से मैं भी लगातार यूट्यूब के ऊपर देख रहा हूँ, फेसबुक के ऊपर देख रहा हूँ, किसानों के खेतों में जा रहा हूँ, वहाँ भी मुझे देखने को मिल रहा है।
जी जी। जी।
और किसानों का मानना भी अगर हम डोलियों के ऊपर कपास लगा रहे हैं तो उसकी ग्रोथ अच्छी होती है, उसमें कहीं ना कहीं पैदावार है वो भी ज़्यादा देखने को, तो वो भी तरीका भी हमने इसके अंदर आजमा के वो देखा है। इसके अंदर हमने पहले डोलियाँ बनाई, डोलियों के ऊपर ड्रिप बिछी हुई है, सेम वही जो इरीगेशन है वो वही सारा मेथड सब में पूरा सेम चल रहा है।
ओके। वही मेथड सूखे में आपने खेत तैयार किया, ड्रिप लगाई, ड्रिप चलाई, उसके बाद लेबर से बीज लगा दिया।
चारों जो भी हमारे जो ट्रीटमेंट हमने लगा रखे हैं उनमें खाद का जो एक शेड्यूल है वो पूरा का पूरा सेम है, चाहे इसके अंदर जो भी मॉनिटरिंग का हर एक पूरी चीज़ सेम है इसके अंदर।
जी। जी।
ये नहीं कि किसी ट्रीटमेंट में अलग करें किसी में ज़्यादा करें, ऐसा कुछ भी नहीं है।
रिस्पॉन्स दिखना है।
हाँ भी पूरा चारों के अंदर, क्योंकि अभी अपने पास चार ही मेथड है, मतलब यही दो मेथड मन से एक प्लान में या इसके ऊपर, इसके बाद में इसको एडवांस कर सकते हो आप।
हाँ। जी। जब जब फसल कट जाती है, जब हम अपने बनिए से फसल का हिसाब करते हैं, हमने यही देखना भी खर्चा कितना किया और बचत कितनी हुई।
एक चीज़ मैं सभी किसान भाइयों को बताना चाहूँगा, इस डेमो के अंदर जितना किसान अभी रूटीन में जो खर्चा कर रहे थे ना, उतना ही खर्चा इसके अंदर आपको देखने को मिलेगा।
जी।
जब सीजन के एंड के अंदर उसकी पूरी डिटेल हम आपको देंगे भी हमने क्या क्या डाला, कितना कितना खर्चा है।
जी।
ये नहीं है कि अगर डेमो की बात आती है तो जनरल हमारे दिमाग में एक सवाल उठता है कि यार डेमो है, बहुत ज़्यादा खर्चा किया होगा, पता नहीं क्या क्या डाला होगा, रोज़ कुछ डाल रहे होंगे, ऐसा कुछ भी नहीं है जी।
जी। जी। प्लॉट टू को हम थोड़ा और आगे बीच में जाके देखते हैं जी, और इसके बीच में पहले के मुकाबले क्या फ़र्क लगा? मुझे ऐसा लग रहा है कि आप थोड़ा आसानी से चल रहे हैं, इसका प्लांट थोड़ा कम कनौपी कम डेवलप हुई है।
कनोपी इसमें कम, उसमें जो पहला जो देखा था उसमें जो हमारी ऑब्जर्वेशन अभी थी कि उसमें क्या कि पौधा बड़ा ज़्यादा है, जैसे साइड में फैल ज़्यादा रहा है, हरा भरा ज़्यादा बढ़ रहा है इसे, इसमें थोड़ा सा वो चीज़ आपको कम देखने को मिलेगी।
जी जी। हम्म। हाँ, फ्रूट तो इसमें भी बहुत है जी।
और फ्लावरिंग की अगर मैं बात करूँ ना, हमारा टारगेट क्या है इस डेमो के अंदर, हमें यही चाह रहे हैं भी इस जो हमारा आज का ये एक्सपेरिमेंट है जो अभी आप देख पा रहे हो, भी इसके अंदर हम
फ्रूट। हम्म। जी। ये ये टंडा खोल के दिखा दो, क्योंकि कई बार फार्मर को ऐसा लगता है कि ये इसमें से काना निकला है, सुंडी निकली आई, तो किसी काम का नहीं है ये टंडा।
नहीं नहीं, ये बिल्कुल साफ आपके सामने है।
जी। और आप ऑब्जर्वेशन कैसे करते हैं? मैंने देखा यहाँ पे स्टिकी ट्रैप लगे हुए हैं, वो वाला लगा हुआ है, और ये फेरोमोन ट्रैप लगे हुए हैं।
स्टिकी ट्रैप हमने मॉनिटरिंग के लिए फेरोमोन ट्रैप मॉनिटरिंग के लगा रहे हैं, उसमें हर हफ्ते हम रस चूसक कीट कितने आए, हर सोमवार को सुबह पाँच से लेकर साढ़े पाँच के बीच बीच में हमारी पूरी टीम यहाँ पहुँचती है।
जी। हम्म। जी।
हमने पूरे के पूरे प्लांट जो टैग किए हुए हैं इसके अंदर, ये टैग लगे हुए आपको दिख रहे हैं।
जी।
एक साइंटिफिक तरीके से पूरे प्लांट का डाटा लेते हैं, उसमें रस चूसक कीट जितने भी हैं, जितने भी बीमारियां हैं उसका पूरा डाटा हम ले रहे हैं, क्या फर्टिलाइज़र चल रहा है, कब कितना पानी चल रहा है, एक एक चीज़ हम पूरे रिकॉर्ड कर रहे हैं, ताकि आने वाले समय में जब भी इसको हम अगले साल इसको और अप्लीकेट करने का हमारा प्लान है, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा किसान इस टेक्नोलॉजी को अपनाए और इस तरीके से cotton का जो कल्टीवेशन है वो करे, ताकि इसके अंदर उनको बढ़िया रिजल्ट है वो देखने को मिले।
ओके। वो डाटा डाटा क्रिएट कर रहे हैं। जी। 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 जी।
दूसरा इस प्लॉट के अंदर क्या खासियत है कि इसके अंदर ग्रोथ उसके जो पहला था उसके कम देखने को मिलेगी, और इसके अंदर आप देखोगे कि टिंडों की संख्या भी अच्छी खासी, टिंडों की संख्या तो पूरे अब मैं कह सकता हूँ दो के दो एकड़ के अंदर अभी तक आप पूरे उत्तर भारत में घूम के आना,
जी। टिंडे तो आप ये छोटा सा प्लाट है, आप इस पे देख लीजिए, इस पे भी काफ़ी अच्छे टिंडे लगे हुए हैं।
और चौदह मई को बिजाई है, अभी तक ये नब्बे दिन का नहीं हुआ है। और इसे मुझे उम्मीद है अभी अभी ये टिंडे जैसे धूप निकलेगी, मौसम थोड़ा साफ होते ही इनकी चुगाई पंद्रह दिन के अंदर अगस्त अगस्त में मुझे उम्मीद है अभी दो से ढाई क्विंटल में एक एकड़ का निकलेगा।
जी। मैं मैं यहाँ तक मतलब कॉटन फार्मर से टच में हूँ। जैसे आप मान लो जो मतलब पूरा गोल्डन बेल्ट है मस्टर्ड का, वहाँ पे बिजाई हो जाती है, कई बार पाँच अप्रैल को भी हो जाती है, दस अप्रैल को भी हो जाती है। इससे एक मंथ पहले ना तो उसकी हाइट ऐसी है, ना ही उसमें बॉल सेटिंग ऐसी है।
हाँ।
तो इसमें तो ऐसा लग रहा है कि दस पंद्रह दिन में बॉल ओपनिंग होने लग जाएगी।
ना होगी, मैं कह रहा हूँ अगस्त के अंदर दो से लेकर तीन क्विंटल के बीच में एक एकड़ के अंदर से हम cotton निकालेंगे, क्योंकि अभी दिलीप मोंगा जी आए थे भागीरथ चौधरी, हमने पूरा इसका कैलकुलेशन किया है, पूरी इसकी जो भी है टिंडों का वजन देखा, सब चीज़ें इसको साइंटिफिकली हमने देखा, तो उसमें हमने यही डाला है इसमें दो से तीन क्विंटल के बीच बीच में इसमें अभी एक पहली चुगाई में निकलने वाला है।
हम्म, जी। जी।
तो ये है।
किसान किसान ब्रदर, मैं आपको बताना चाहता हूँ कि ये प्लॉट टू हमारी ऑब्जर्वेशन ख़त्म हो चुकी है, प्लॉट वन की हो चुकी है। अब आगे वाले जो दो प्लॉट है ना, वो फ्यूचर में शायद वो अपना कहीं ना कहीं स्थान बना लेंगे। आइए सर, वो प्लॉट टू के बारे में आपका कोई सवाल हो तो आप बता सकते हैं। प्लॉट थ्री के बारे में जो है वो आपका बहुत अच्छा है, इन दोनों से मुझे लग रहा है कि अच्छा है। प्लॉट फोर उससे भी ज़्यादा अच्छा है, लेकिन मैं ये मानता हूँ कि इतने आ, ऐसे दौर में जहाँ हम जहाँ पर हम इतनी मेहनत कर रहे हैं, इतना खर्च कर रहे हैं और फिर भी हमारी क्रॉप की कोई श्योरिटी नहीं है, तो वहाँ पे अगर हम कुछ चेंजेस कर सकते हैं। हम डिमांड कर रहे हैं कि पाकिस्तान में बी टी थ्री चल रहा है जी, पाकिस्तान में भी बी टी नहीं थ्री चल रहा है। हमारे देश में जहाँ जहाँ पे गुलाबी सुंडी का हमला है वहाँ पे सब वैरायटीज़ पे है, यहाँ पे गुलाबी सुंडी का हमला नहीं है वहाँ पे किसी वैरायटी के ऊपर नहीं है। एरिया बहुत ज़्यादा मैटर करता है। सर ये प्लॉट थ्री में आप और हम पहुँच चुके हैं, इसके बारे में बताएं।
इसके अंदर वही हमने इसके अंदर क्या किया है कि डोलियाँ बनाई, डोलियों के ऊपर आपकी पराली है वो बिछाकर उसके ऊपर हमने cotton है वो ग्रो किया है।
जी।
इसके अंदर सेम वही है, फर्टिगेशन चल रहा है, ड्रिप के थ्रू पानी है, वो भी पूरा ड्रिप के थ्रू जा रहा है।
जी।
जो हम पहले दो आपने जो एक्सपेरिमेंट देखे हैं, चाहे वो सीधी बिजाई थी, डोलियों पर बिजाई थी, उसमें जो चीज़ कर रहे हैं सेम उसी में वही चल रहा है, सब कुछ सेम है, कोई चीज़ किसी का अलग नहीं है।
जी। जी। मतलब ये वैसे तो प्लॉट टू वाला सिस्टम ही है, लेकिन इसमें हाँ ये पैडी की मल्चिंग की हुई है, पैडी स्ट्रॉ की।
पैडी की मल्चिंग कर दी, हाँ, ताकि जो अभी हम चाह रहे हैं अभी जैसे पराली का जो एक इशू बना हुआ बहुत बड़ा, उसको कैसे हल कर सकते हैं।
हाँ जी। ਇਹ ਰੱਖੀ ਹੋਈ ਹੈ ਜੀ ਪਰਾਲੀ, ਨਦੀਨਾਂ ਤੋਂ ਬਚ ਗਿਆ ਤੇ ਮਲਚਿੰਗ ਹੋ ਗਈ, ਥੱਲੇ ਗਿੱਲ ਜਾਂਦੀ ਨਹੀਂ। ਪਾਣੀ ਫਿਰ ਇਹਨੂੰ ਘੱਟ ਲੱਗਿਆ ਉਹ ਦੂਸਰਿਆਂ ਨਾਲੋਂ।
हाँ, इसमें पानी क्योंकि ये मॉइस्चर ज़्यादा रखता है, तो
जी आगे जाइए और दिखाते हैं इसमें बीच में। इसमें बॉल सेटिंग कैसा है जी?
इसमें बॉल सेटिंग हमें अभी तक जो हमारी ऑब्जर्वेशन है उसके मुकाबले,
कनोपी हाइट, आप कोई प्लांट वगैरह भी उखाड़ के देखते हैं कि इसमें रूट डेवलपमेंट ज़्यादा है दूसरे के मुकाबले, ऐसा कुछ?
हाँ पूरा वो पूरा देख रहे हैं। इसमें जो हमें एक चीज़ देखने को मिली अभी तक जो ऑब्जर्वेशन है, तो अभी मतलब ये है कि आगे तो अभी देखते हैं क्या रहता है, पर अभी तक
ये देख लीजिए भाई साहब, एक इधर आइए, इधर इधर ये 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 लगा हुआ है वो पीबी नॉट वगैरह ऐसा कुछ मुझे लग रहा है।
हाँ हाँ इसके अंदर हम आईपीएम यूज़ कर रहे हैं।
जी
आईपीएम के इंटीग्रेटेड पेस्ट मैनेजमेंट के अंदर चाहे जो भी चीज़ आ रही है अभी तक, चाहे वो
जी। इसके बारे में थोड़ी सी बीस तीस सेकंड बोल दीजिए इसके बारे में।
कि ये पी पीबी नोट भी हमने इसके अंदर यूज़ करके देखा, क्योंकि ये सबसे एडवांस टेक्नोलॉजी अभी आ रखी है, क्योंकि अभी ये गुलाबी सुंडी के लिए हमने इसके अंदर लगा के देखा है।
ये गुलाबी सुंडी के लिए मारामारी तो नहीं करती है उसकी,
नहीं, ये आपको क्या रहेगा इसका कि मेल और फीमेल को आपस में रोकती है, जो नर और मादा गुलाबी सुंडी होती है उनको आपस में मिले ना उसको रोकती है।
उसको पजल कर देती है, पजल करती है।
मल जो आपका नर जो पतंगा होता है, जे मक्कड़ कह दो पंजाबी विच अगर मैं दसां तुहानू, भी उसको क्या कि भटका के रखती है, मादा के पास जाने नहीं देती, और अगर आपस में वो जा ही नहीं पाएंगे, मिल नहीं पाएंगे तो आगे अंडे नहीं देंगे।
जी। हाँ जी। जी।
ये इसका पूरा का पूरा काम है।
जी।
ये हमने पूरे इसी दो एकड़ के अंदर करके देखा है।
जी।
वैसे तो ये जो ट्रीटमेंट है वो बड़े लेवल पे चल रहा है, अलग अलग जगह पे हम इसके साठ साठ एकड़ के डैम, हाँ ट्यूब भी आ रखा है, सेम टेक्नोलॉजी है।
हाँ। इस बार ट्यूब भी आया हुआ है, क्लाइमेट ट्यूब भी है।
तो ये हमने इसके अंदर ट्राई करके देखा अब इसका क्या, क्योंकि हम ये चाह रहे हैं इसके अंदर जो भी सब चीज़ें अभी तक अपने देश के अंदर चल रही है वो सब हम लगा के देखें क्या रिजल्ट उसका आता है।
जी। मतलब मैं मैं ये कहना चाहता हूँ, ठीक है, आपने बहुत, आप पंजाबी शब्द भी बहुत अच्छे से तरीके से बोल देते हैं कि जब cotton में हम अच्छे समय में दस बारह पंद्रह क्विंटल तक भी ले गए थे, ठीक है, अब हमारा उससे आधा भी नहीं आ रहा है, ठीक है, कई तो वैरायटी वही पुरानी चल रही है।
नहीं आ रहा है। अभी अगर मैं आपको बताऊं, अगर एवरेज अगर मैं बात करूं यील्ड की, तो अपने हरियाणा और पंजाब के सात से आठ कुंटल के बीच में रह हो, हो सकता है एक आध एकड़ में दस कुंटल भी जाता हो, पर अगर वो पूरे खेत की अपनी एवरेज निकालेगा ना, उसके सात से लेकर आठ कुंटल के, अगर सब सारी कंडीशन अच्छी है।
जी। हाँ। नहीं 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 नहीं। अब अगर मेरे पास बीस एकड़ नरमा लगा हुआ, एक एकड़ में वो दस क्विंटल आ गया, तो बाकी खेत में वो दो तीन चार पाँच क्विंटल आ रहा है, तो उसका फ़ायदा कोई नहीं है।
हाँ भाई, अगर मैं सब कुछ सही रह रहा है, अगर उसमें सुंडी नहीं आती है, उसमें कोई बीमारी नहीं आती, मौसम उसके अनुसार रहता है, तो मैक्सिमम कैपेसिटी बता रहा हूँ आपको मैं, मिनिमम कितनी जा सकती है वो सिचुएशन पे, अभी कैसी कंडीशन क्या रहती है।
हम्म हम्म। जी। जी, एक बार और मैं बात इसमें करनी मुझको ज़रूरी लगी कि लास्ट क्रॉप कौन सी थी? क्योंकि सरसों वाले प्लॉट में तो cotton बहुत शानदार होता है।
इसके अंदर ये इसमें हमारा क्रॉप रोटेशन चलता है, इसमें गेहूँ लगी हुई थी इस प्लॉट के अंदर पर्टिकुलर हमारे पूरी की पूरी, हाँ हाँ गेहूँ वाला प्लॉट है ये पूरा का पूरा।
अच्छा अच्छा, गेहूं वाला ये प्लॉट है। ठीक है, मैं मैं इसलिए पूछ रहा था कि अगर सरसों वाला होता तो मुझे लगता है ये दस अप्रैल को बिजाई हो जाता।
हाँ नहीं, बिजाई हमने थोड़ा इस बार लेट किया है क्योंकि थोड़ा हम देखना चाह रहे हैं भी लेट के अंदर, अर्ली में तो सभी जगह बढ़िया है, लेट के अंदर चौदह मई यानी पंद्रह मई को लास्ट एक होता है रिकमेंडेशन अपने उत्तर भारत के,
हम्म। कई बार हाँ, ये ये जो हरियाणा हरियाणा राजस्थान का फार्मर है, इनको कभी नहरबंदी आती है तो ये बीस बीस पच्चीस पच्चीस मई को भी बिजाई करते हैं। हाँ सही है।
और तो उसके हिसाब से आप देखिए भी बिल्कुल चौदह मई, तभी मैंने पहले एक बात कह रहा हूँ चौदह मई को बिजाई को ध्यान में रखना, जब इसको आप पूरी वीडियो देखो चौदह मई आपके माइंड में होनी चाहिए, चौदह मई को बिजाई की हुई है और टिंडों की संख्या क्या है, बाकी और किसी चीज़ पर नहीं जाना क्योंकि अपने को क्या टिंडे चाहिए।
जी। जी। मेरा जी, मेरा एक रिक्वेस्ट है आपसे कि आप फार्मर को विजिट कराएं जब इसकी पहली चुगाई हो, कि आइए भाई हमने इसमें जो जतन करना कर सकते थे हमने कर दिया। जो हमारे पास टेक टेक्निकल टीम थी उसी टेक्निकल Information से हमने इसका इस उनकी संयोजन से हमने टिंडे को सुरक्षित करने की कोशिश की है, लेकिन वो खिल गए तो आप आपके देख लीजिए।
नहीं नहीं, हम पूरा आपके चैनल के माध्यम से भी मैं आपको नंबर भी दूंगा एंड में मेरे, आप कांटेक्ट करके जो भी किसान आना चाहे सबका मोस्ट welcome है, हम पूरी चीज़ बताएंगे, पूरी टीम यहाँ उनको मिलेगी, वो आ सकते हैं, इसको देखिए जिस मर्जी फेज़ के अंदर आके देखिए।
जी। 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 जी।
इसके अंदर मैं ये नहीं कहता,
ये ये ऐसे ये ऐसे फूल बंद पड़ा है, इसको खोल के दिखाइए आप।
ये फूल जो अभी जो आपको गुलाबी सुंडी वाला फूल नहीं है, इसके बारे में भी ये, क्योंकि ये बिल्कुल नॉर्मल है, ये एक प्रोसेस होता है पौधे का, ये धीरे धीरे फूल खुलेगा, खिलने के बाद इसके अंदर पोलिनेशन,
जी। हाँ, क्योंकि ये वेदर को सेंस करता रहता है। हाँ, जिस टाइम ये कोई बरखा वगैरह चल रही हो तो थोड़ा कई बार खुलता भी नहीं है एक दिन बाद।
हाँ क्योंकि ये चलता रहता है। और इसमें हमारा क्या है कि अभी एक चीज़ अगर आपको मैं बिल्कुल क्लियर कट करना चाहूँगा, ये जो डेमो हमने लगाया है वो इसलिए लगाया कि हम ये चाह रहे हैं कि cotton को एक नई ऊर्जा कैसे दी जाए, क्योंकि अभी cotton का सारा का सारा एरिया धान की तरफ जा रहा है और धान के लायक अपने अभी पानी नहीं है।
जी। हम्म।
अगर उस पानी को हम लंबे टाइम तक अगर खेत के अंदर यूज़ करेंगे तो ज़मीनें भी हमारी ख़राब होगी आने वाले समय में।
जी।
और cotton के अलावा हमारे पास खरीफ के अंदर कोई दूसरी ऐसी फसल नहीं है जो इसके जितना मुनाफा है वो दे सकते हैं। ठीक है, हमने एक बार cotton छोड़ के मूंगी लगा ली या हमने ग्वार लगा लिया, पर उसके साथ हमारे घर के खर्चे या जो भी रूटीन के खर्चे कम नहीं है, उसकी आप पैदावार कितनी आ रही है, कितना मुनाफा दे रहा है, और कपास की आप जोड़ के देखिए कितना आ रहा है,
हम्म, ग्वार लगा लिया। दे, देश को भी जो cotton दे सकता है वो ग्वार और मूंग नहीं दे सकती है।
और वो हो नहीं सकता। तो इसीलिए हमने ये सारी चीज़ करके देखी और हमें बड़ी खुशी है भी एक किसान के खेत के अंदर इतना अच्छा रिजल्ट है वो देखने को मिल रहा है।
जी। जैसे जैसे देखें आ, इस लाइन में देखें, मेरे को अभी ये पौधा ध्यान में, ये नॉन बीटी है।
ये पौधे नॉन बीटी के भी हो सकते हैं, कुछ ऑफ टाइप प्लांट भी देखने को मिलता है, क्योंकि अभी तो दो एकड़ काम पूरी लाइन में घूम रहे हैं, जनरल किसान खेत के अंदर नहीं घूमता, तो ये हर जगह आपको कुछ ना कुछ, तभी तो हम कहते हैं भी
जी। हाँ, मैंने मैंने अपने खेत में भी देखे है कि कुछ ऐसे पौधे होते हैं जिन पे मच्छर का अटैक बहुत ज़्यादा होता है और वो उनकी हाइट कम होती है, फ्रूट होता नहीं, वो थोड़े पागल से रहते हैं।
ये जैसे अपने अगर मैं बात करूं हमारे अगर हम इंसानों में कह दो, पशुओं में कह दो, कुछ ना कुछ कई बार एबनॉर्मल देखने को मिलता है कुछ चीज़ों में,
जी देखो आप साथ वाले पौधे को क्या दे दिया, इनको इतने टिंडे सेट हुए हैं और इसको कोई टिंडे का भी कोई शौक ही नहीं है, ये बिल्कुल ऐसे ही खड़ा हुआ है।
मतलब ऑफ टाइप प्लांट देखने को मिलेंगे आपको खेत के अंदर, ये हर फसल में आपको देखने को मिलेंगे।
ठीक है।
अगर आप एक एक पौधे को चेक करोगे बारीकी से तो आपको मतलब उसमें देखने को मिलेगा।
हम्म।
ये सब एक नेचुरल प्रोसेस है।
जी। आपने फिर इसमें एक ऑब्जर्वेशन आप ये मान सकते हैं कि ये एक स्टेटमेंट बन गई, अगर ज़्यादा प्लांट लगाएंगे तभी भी उत्पादन नहीं बढ़ने वाला। आपने दो एकड़ में तेरह हज़ार प्लांट लगाए हैं, सिक्सटी फाइव हंड्रेड प्लांट ही लगाए हैं आपने।
हम यही कहना चाहेंगे, देखो फिर आपको बता रहा हूँ भी सही ढंग से सही मैनेजमेंट बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, टाइम बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और सही चीज़ यूज़ करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है।
जी। हाँ।
अंधाधुंध यूज़ करना कोई ज़रूरी नहीं है। जो चीज़ पाँच हज़ार रुपये की आप डाल रहे हो, अंधाधुंध डाल रहे हो, और सौ रुपये की चीज़ भी आप सही तरीके से डाल रहे हो ना, तो जो सौ रुपये वाली चीज़ है वो काम करेगी आपके खेत के अंदर, वो पाँच हज़ार वाली कभी नहीं कर सकती। ये आपके सामने एक एग्जाम्पल है बिल्कुल।
हम्म, सही है। हम चार नंबर प्लाट देखते हैं और
ये है जी फोर्थ फ्लोट और लास्ट फ्लोट जो हमारा है। इसके अंदर हमने क्या किया है कि जो अभी तीन अभी देखे है तो सेम उसी तरह इसके अंदर हमने डोलियाँ बनाई। डोलियों के ऊपर इसमें क्या है कि हमने पोली मल्चिंग की है, जो कि एक सबसे एडवांस मल्चिंग है वो मैं कह सकता हूँ। जनरली ये जो मल्चिंग है आप आमतौर पे देखोगे तो क्या है कि सब्जियों के अंदर यूज में ज़्यादा यूज में आता है, चाहे आप सब्जियाँ लगा रहे हो या कोई हाई जैसे जो इनकम वाली, हाँ हाँ, तो उसमें पर ये cotton के अंदर आपको उत्तर भारत में मानता हूँ भी सबसे पहले आपको देखने को मिलेगी किसान के खेत के अंदर।
गार्डनिंग में लगा रहे हैं लोग। हम्म,
इसके अंदर सेम वही खाद का वही सेम सिस्टम है जी जो तीनों में चल रहा था, पानी का सेम शेड्यूल है, कोई चेंज नहीं है जी।
जी। जी।
इसके अंदर पहले तो आप बिल्कुल, आप मैं आपको कहूँगा अभी प्रगट सिंह जी पूरा इनको दिखाइए भी, एक क्रॉप कंडीशन देखिए आप, ग्रोथ देखिए, सारी चीज़ें देखिए भी किस तरह की ग्रोथ है इसके अंदर।
जी।
और एक अगर आप देखोगे पूरा का पूरा, अगर ये प्लांट स्टैंड देखिए आप इसके अंदर सबसे पहले, और इसके अंदर टिंडों की संख्या देखिए आप,
जी। हाँ, और प्लांट दिखा दीजिए कोई।
और ये जो मर्जी आप प्लांट देख लीजिए, अभी चौदह मई को बिजाई, अभी तक ये नब्बे दिन भी इसने नहीं पकड़े हैं, अभी तो पूरा अगस्त पड़ा है, पूरा सितंबर पड़ा है। चाहे इस पौधे पे आप देखिए टिंडों की संख्या चेक करिए,
जी। जी। ये अगर चौदह मई वाला प्लांट ऐसा फ्रूट ले सकता है तो ये तो मुझे लग रहा है कि मिड अक्टूबर तक फ्रूट लेता ही रहेगा।
ये इसमें कंटिन्यू चल रहा है पूरा भर के। ये भी नहीं, आमतौर पे साधारण आपको क्या देखें, इतना फेज आपको खाली देखने को मिलता है पौधे का, इसमें देखोगे पूरा का पूरा भर के चल रहा है ये।
जी। हाँ बिल्कुल। जी।
जितनी इस पौधे की कैपेसिटी है ना, जितनी पौधे के अंदर जो कह सकते हैं भी इसकी क्षमता है, उस क्षमता के हिसाब से जितना कर सकता है उतना ये कर रहा है।
जी। जी।
और बाकी सब चीज़ सेम है, इसके अंदर आईपीएम चल रहा है।
आपने इसमें इस ठीक है, आपने आईपीएम कर लिया, बहुत अच्छा। ये मच्छर मार तो ठीक है, पहले से चल रही चल ही रहे हैं। जहाँ आप कोई जो अंडे से बच्चे कम हैच हो, नीम ऑयल वगैरह वो भी स्प्रे में चल ठीक है सर। आपको खदशा तो इसमें भी है, अभी सुंडी आ ही सकती है, थोड़ी बहुत तो आ ही सकती है, क्योंकि पतंगे आपने इसके पतंगे को कर दिया, उस वहाँ से कोई पतंगा आ रहा है प्रेग्नेंट होके,
अगर मैं आप, हाँ मैं प्रगट सिंह जी आपको ये कहूँगा भी हम अगर ये बात कहें भी इसमें सुन है तो हम ऐसा पॉसिबल नहीं है, इसमें आएगी तो इसमें हम यूज़ करेंगे।
तो सुंडी मार यूज़ कर रहे हैं आप?
अभी पीबी नोट लगा रखा है,
मतलब जैसे जैसे मतलब सी आई सी आर खुद बोलता है कि प्रोफेनोफॉस कर लो, प्रोक्लेम कर लो, वो दो तीन स्प्रे कर ही रहा
जो भी एक रिकमेंडेशन के हिसाब से जो बेस्ट दवाइयाँ हैं वो इसके अंदर हम यूज़ कर रहे हैं, सही समय को देख रहे हैं।
है, वो आप यूज़ कर रहे हैं जी।
हाँ हाँ क्यों,
मतलब अब मेरा कहने का मतलब, ये सवाल पूछने का ये मतलब है कि अगर हम आप आपने कुछ छोड़ा ही नहीं करने को, अगर आपका उत्पादन नहीं आया तो फिर हमारा तो आ ही नहीं सकता, हमारे फार्मर का तो नहीं आ सकता।
हाँ जी हाँ जी हाँ जी, ये तो है।
अगर यहाँ पे इस चार तारीखों में से किसी तारीखे का भी ज़्यादा उत्पादन आ रहा है।
हाँ जी।
और इतने बुरे समय में यहाँ पे लॉ cotton लगाने के बारे में दस बार सोच रहे हैं, खाली खेत छोड़ रहे हैं, तो वहाँ पे इसका उत्पादन अगर आप दस क्विंटल ले रहे हैं तो जब अच्छा समय हो जाएगा या कीट थोड़ा, क्योंकि ये ये हर साल तो हमला नहीं करते हैं, दो तीन साल थोड़ा ज़्यादा भयंकर हमला करते हैं, बाद में फिर कोई और कीट आता है, ये पहले वाले कीट दब जाते हैं, तो उस समय फिर हम बहुत अच्छा उत्पादन ले सकते हैं इनमें से।
हाँ जी, हाँ जी। अभी हाँ जी, हाँ जी। हाँ जी, हाँ जी। बहुत ज़्यादा अभी भी हमें
जैसे रिकॉर्ड बना हुआ है, गुजरात में रिकॉर्ड बना है, बाईस क्विंटल का रिकॉर्ड बना हुआ है, ठीक है। महाराष्ट्र में ड्रिप में अमृत पैटर्न है एक, वो आठ फुट तक हाइट ले जाते हैं और दस मंथ का cotton है वो, और दस मंथ में वो बोलते हैं कि हम बत्तीस क्विंटल तक उत्पादन दिलाने में आपकी मदद करेंगे ड्रिप पे।
हाँ जी, हाँ जी।
तो मुझे लगता है नॉर्थ इंडिया में अगर हम बारह पंद्रह क्विंटल भी ले जाएं इस इतने माड़े समय में तो बहुत अच्छा है।
नहीं, हम मैं आपको कहता हूँ भी हमें उम्मीद है भी ये आपका 12 से लेकर 15 क्विंटल एक एकड़ से cotton है वो निकलेगा कपास। और रही बात अगर गुलाबी सुंडी की या कोई अन्य दिक्कत की अगर बात करूँ, अगर आएगी तो हम इसमें अपना जो हम कह सकते हैं हमारी जो साइंस है, हमारा जो एक्सपीरियंस है वो इसके अंदर हम यूज़ करेंगे और सही समय पे सही दवाई और सही मात्रा यूज़ करके कोई भी दिक्कत आएगी उसको रोकेंगे।
ठीक है जी। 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 जी।
फिर भी हम मान सकते हैं चलो पाँच दस परसेंट आप मान के चलो कि यार मौसम ख़राब होता है, सही नहीं हो पाता, वो एक अलग केस है, पर फिर भी हमें उम्मीद है अभी बारह से लेकर पंद्रह क्विंटल इसके अंदर हम निकालेंगे।
जी जी।
चाहे इसके अंदर गुलाबी सुंडी आए, चाहे कोई मौसम का हमारे हाथ में नहीं है क्योंकि बारिश गिरना कुछ और होना।
जी हमने जी। जी अगर हम अगर हम इस प्लॉट में अलग अलग वैरायटी यूज़ करते तो फिर तो अभी भी डाउटफुल था कि कोई वैरायटी अच्छी है कोई बुरी है। एक ही वैरायटी यूज़ हुई है। हाँ, क्रॉप प्रैक्टिस पैटर्न है जो वो अलग अलग तरीके के हैं। जैसे आपने बात की कि हर एंगल से इसको जैसे हम बढ़िया से बढ़िया साइंस से कर सकते थे हमने कर लिया।
हाँ जी,
अब जो फार्मर में तो डिस्कशन चल रही है ना कि साइंस फेल है cotton की, ये ये चांद पे चले गए, ये कुछ इन्होंने उपग्रह छोड़ दिए, इतना इतना खर्च कर लेते हैं ये, और cotton का नया बी नहीं बन रहा है, बी टी थ्री नहीं बन रहा है। इसके बारे में थोड़ी सी चर्चा कर दें कि बी टी थ्री बनने वाला है या ट्रायल हो चुका है या कब तक बन जाएगा, क्या कोई बीज लेवल पे सुंडी का समाधान हो जाएगा या अभी जैसा चल रहा है वैसा ही चलेगा?
मैं इसको यही कहना चाहूँगा, देखो इस पे मैं आपको प्रगट सिंह जी ये कहना चाहूँगा कि पहले बात अगर आपने पूछा भी साइंस भी, भी साइंस कह रहे हैं भी साइंस फेल हो चुकी है, अब साइंस आपके सामने है, साइंस ही हमने लगाई है।
जी। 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 जी, आपने आपका जो ये डेमो प्लॉट है, प्रैक्टिकल प्लॉट है, ये गवर्नमेंट के लिए और फार्मर के लिए दोनों के लिए?
ये ये दोनों के लिए, सबके लिए, जो भी कपास से जुड़े जो लोग हैं ना, उन सब के लिए है भी।
जी।
अगर इस तरह के अगर हम एफर्ट हम मिल के कोशिश करते हैं सब लोग, तो ये सब पॉसिबल है।
जी।
जो हम कपास के बारे में धीरे धीरे अपना एक दिमाग में बातें आती जा रही भी हाँ इकट्ठी हो भी कुछ होगा नहीं, और अगर नया बीटी आ भी जाता है, मान लो अगले सीजन नया बीटी आ भी गया है, तो उसमें जैसे आपका क्या है कि ये नहीं है कि वो आपको पंद्रह कुंटल दे देगा, एवरेज तो यील्ड तो अभी हमें उतनी ही रहने वाली है, ये कोई ऐसी कोई वैरायटी में इतना नहीं आएगा कि वो पंद्रह आएगी भी तो।
जी। नेगेटिविटी इकट्ठी हो गई है, हाँ। हम्म। हम्म। तोड़ दो। जी। नहीं, जैसे जैसे आप देखें कि गुजरात में बोल रहे हैं कि हमारे तो जी cotton में सुंडी नहीं आती, लेकिन हमारा पैकेट है जो ये 2000 का है। उनका मतलब उनके पास टेक्नोलॉजी है या उनके पास सीड बेचने का बस सिस्टम है?
मैं आपको एक सीड बेचने का सिस्टम मान सकते हो आपसे पिछले से पिछले साल।
जी।
हमने, मैं आपको मैं आपको एक एक स्टोरी बताता हूँ आपको, अपने पंजाब की स्टोरी आपके बठिंडा और मानसा के।
आप तो गुजरात के साथ में भी टच में हो गए, वहाँ के फार्मर में सुंडी है या नहीं? जी। जी जी जी।
पिछले से पिछले साल हमने पीबी नोट के डेमो लगवाए थे, आपके बुर्ज बलाई के गांव हैं और एक आपके बिल्कुल कालांवाली के बिल्कुल बॉर्डर पे बठिंडा का गांव है।
जी। ओके। ओके।
तो वहाँ भी हमने आजू बाजू में किसानों ने क्या देखा कि फोर जी गुजरात से बीज लेके आए थे, बीज नॉर्मल जो बीज है उससे महंगा बीज लेके आए थे, और उसमें हुआ क्या कि वाइट फ्लाई बहुत ज़्यादा आई पिछले से पिछले साल की अगर बात करूँ तो क्या कि पूरा का पूरा वायरस आ गया।
ओके। हाँ। हाँ।
ग्रोथ कितनी करी पौधे ने, लगभग इससे भी कम ग्रोथ थी, टिंडे उस पर लगे नहीं, और वो बीज है उसकी कोई सिस्टम नहीं है कुछ भी, क्या कि वो बस चले जा रहा है, किसान उसको ले जा रहे हैं। तो मैं किसानों से ये अनुरोध करूंगा भी किसी भी ऐसी गलत चीज़ पे विश्वास ना करे, क्योंकि ये जो एक अपने सिस्टम है ना, ये धीरे धीरे बढ़ता ही जा रहा है, कुछ ऐसी वैसी चीज़ों का भी ये है वो है,
जी। नहीं, फिर गुजरात पे कुछ लोकेशन पे सुंडी नहीं है और बोल रहे हैं कि हमने दो नंबर का बीज लगाया जी।
ऐसा कुछ भी नहीं है। मैं आपको गारंटी देता हूँ, मैं पूरे राजकोट के अंदर, अमरेली के अंदर पिछले तीन साल से लगातार जा रहा हूँ।
जी।
गाँव के अंदर जैसा मैं यहाँ घूमता हूँ वैसे मैं गुजरात के अंदर घूमता हूँ, वैसा महाराष्ट्र के अंदर घूमता हूँ।
जी।
ऐसी कोई लोकेशन पूरे भारत में नहीं है जो ये कह दे हमारे सुंडी नहीं आ रही है।
ठीक है।
कोई जाके देखता नहीं है, पड़ोसी को नहीं पता ना किसान का। अगर एक सच्चाई बताता हूँ आपको, जो भी किसान भी पड़ोसी को नहीं पता होता अपने पड़ोसी क्या कर रहा है, उसके खेत में हम नहीं जाते, बोले हम क्यों जाएं उसके खेत में।
जी। नहीं, वहाँ मैंने मैंने भुज का एरिया देखा है। जी।
तो गुजरात का आप कैसे अंदाज़ा लगा सकते हैं?
गुजरात जी।
और जो कई बार अपन देखते हैं फेसबुक वगैरह पे वो आती है, पाकिस्तान में ये चल रहा है वो चल रहा है, अगर ऐसा कुछ चल रहा होता, कुछ होता तो वो कहेंगे कहीं पहुंच जाते, अपने से तो बुरे हालात हैं उनके देश के अभी हर एक चीज़ के अंदर।
हाँ। हाँ, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
तो ऐसा कुछ भी नहीं है। एक पौधा क्या होगा वो एक अलग चीज़ होती है। मैं एक पौधा अच्छा सा पकड़ूँ, ऐसे फोटो ले ली और डाल दिया, आपको दिखा दी, बोले बहुत बढ़िया हो रहा है।
हाँ। हाँ।
बात तब ये पूरा दो एकड़ आप देखा इसके अंदर हो, और जो नॉर्मल आप खर्चा करो उस खर्चे के अंदर जो चीज़ हो रही है ना, वही चीज़ टिकने वाली है, उसी चीज़ की है।
जी। जी। मैं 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 बताऊँ आपको, एक रियल सच्चाई बताऊँ आपको, फैक्ट बेस्ड है, कोई ये मैनिपुलेटेड नहीं है कि मैं कच्छ एरिया में भुज डिस्ट्रिक्ट में था गुजरात में लास्ट टाइम, इस बार भी जाऊंगा मैं।
हम्म हम्म हम्म।
वहाँ पे जो cotton के फार्मर है, ठीक है, वो समुद्री एरिया के पास में है, तीस चालीस किलोमीटर के फार्मर, वहाँ पे काफ़ी बड़ी बेल्ट cotton की पड़ रही है और वहाँ पे cotton की वाइटनेस बहुत अच्छी है, ठीक है।
हाँ हाँ।
वहाँ पे बिल पे ऊपर जो बीटी बिक रहा है ना, बीटी टू बॉलगार्ड टू बिक रहा है, वहाँ पे वो नहीं लग रहा है, वहाँ पे वो लग रहा है ये ग्लाइसोफेट वाला लग रहा है, round up guard R R B T बोल देते हैं उसको।
हाँ हाँ। बोलगाटू।
तो मतलब वो बोल रहे हैं कि हमारे सुंडी नहीं आ रही, हमारे उत्पादन दस क्विंटल भी आता है, पंद्रह क्विंटल भी आता है, अठारह क्विंटल भी आता है, वो अलग अलग वैरायटी का, वो दो नंबर पे बीज के ऊपर खेती कर रहे हैं। ये ये सीन मतलब सुंडी नहीं आई एक अलग सिस्टम है, लेकिन जो फार्मर ने बीटी नरमा लगाया उसके ऊपर सुंडी थी।
मैं आपको एक
ये कोई कुछ तो मतलब उनके पास ऐसा हैगा।
मतलब कुछ अगर होगा, मैं उसमें एक चीज़ कहूँ, देखो जब तक ऐसी सब चीज़ें अपने देश के अंदर है, दुनिया के अंदर, ये सब चीज़ें चलती रहती है, अच्छी चीज़ें भी हो रही है, बुरी चीज़ें भी हो रही है।
जी। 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 जी।
दो नंबर की जो चीज़ हो सकता है वो कुछ भी हो सकता है उसमें, पर उस चीज़ का कोई स्टैंडर्ड नहीं है, कोई उसका सिस्टम नहीं है।
जी। हाँ।
आप अपने खेत के अंदर लगा भी रहे हो, उसका कोई किसी तरह का कोई विश्वास नहीं है।
जी। आप बड़ी कंपनियों के साथ में भी टच में होंगे, बहुत जो बीज की बहुत बड़ी बड़ी कंपनी है।
भी मैं सब लोगों मैं एक कहता हूँ आपको, मैं कहता हूँ भी जैसे अगर बड़ी अच्छी कंपनी जिस चीज़ का आप बीज लेके आओ, कुछ भी लेके आओ, देखो सुंडी है, सफ़ेद मक्खी है, मौसम की कुमार पड़ रही है, या वो अपने हाथ में वो बीज किसी के हाथ में नहीं है वो चीज़।
हाँ। हाँ।
पर हाँ एक अभी तक कहीं कोई अप्रूवल नहीं है, कुछ भी नहीं है।
सुंडी वाला बीज अभी तक नहीं बना।
अगर चल रहा है दो नंबर में बहुत कुछ देखने को मिलेगा अपने को उन तरह के ध्यान, क्योंकि उन चीज़ों का कोई एक मैं कह सकता हूँ अगर देसी भाषा में कोई टांग पूछ नहीं है उन चीज़ों की, उन पे विश्वास करके हम अपना पूरा का पूरा खेत इतना रिस्क है वो नहीं ले सकते।
जी। जी।
अभी हमें क्या करना है कि अच्छा बीज लेके आइए, अच्छी दवाइयाँ लेके आइए, जो एक सिस्टम हो, जिनका एक स्टैंडर्ड हो।
जी।
अगर जितना आप लोकल में घुसोगे ना, जो बिना उनका कोई एक स्टैंडर्ड नहीं होता।
हम्म हम्म।
आप भी अब आजू बाजू में देखिए बहुत सारी दवाई कोई कुछ दे रहा है, कोई कुछ क्लेम कर रहा है,
लोकल प्रोड्यूसर का मतलब सेल करना होता है, सेल करना मतलब उनका मतलब।
बस वही सेल है, कैसे ना कैसे करके चीज़ें दिखाई जाए, कुछ शो करो, कुछ भी दो जो
वैसे भी अगर हम देखें कि जैसे गुजरात का सीन है, पंजाब का सीन है, दो ही स्टेटों को हम बात कर लेते हैं कि यहाँ पे भी बीटी था, बीटी टू चल रहा था, वहाँ पे भी, वहाँ की वैरायटी अलग थी, यहाँ की वैरायटी अलग थी। लेकिन अगर वहाँ पे पिंक नहीं है किसी कारण की वजह से, लेकिन वहाँ पे वैरायटी जो भी सक्सेस चल रही है, यहाँ पे आने के तो उसके चांसेस बिल्कुल ही कम है, सक्सेस होने के कारण ही कम है।
उसके देखो वो कोई भी एक चीज़ होगी ना, अगर अच्छी चीज़ आप लेके आओगे, जेन्युइन चीज़ लेके आओ, उसका एक प्रोसीजर है अपने देश के अंदर। कोई भी अगर मेडिकल साइंस की बात करूँ, जो हमारे अगर इंसानों की साइंस है, पशुओं की साइंस है, कोई भी उसमें अगर अच्छी चीज़ आप लेके आओगे, उसका एक सिस्टम है जी।
हम्म।
उस सिस्टम के अंदर से आपको निकलना पड़ेगा पूरा। अगर उस सिस्टम के थ्रू निकलोगे ना, तभी वो चीज़ों की लाइफ है वो बन पाएगी, नहीं तो कुछ नहीं बनने पड़ा।
हम्म।
आपको मैं आप ज़्यादा नहीं, पिछले से पिछले साल आप चाहे बठिंडा के आपको गाँव बता दूंगा मैं, मेरा नंबर अभी आपको दे दूँ स्क्रीन पे, आप मेरे से पूछ लेना, मैं आपको गाँव के किसानों के नाम दे दूँ, उनसे जाके मिलना।
हम्म। जी।
वो भी गुजरात का बीज और इसी उम्मीद में लेके आए थे कि उसमें सुंडी नहीं आएगी, कुछ और नहीं।
हाँ।
अभी भी हनुमानगढ़ में, गंगानगर में बहुत सारे किसान जो मेरे पास मिल जाते हैं, जाता हूँ खेतों में देखने को मिलता है, अभी किसानों ने लगा रखा है। पर मैं आपको कहता हूँ उसकी कोई टांग पूंछ नहीं, अगर देसी भाषा में बिल्कुल सीधा भाई, उसका कोई विश्वास नहीं, वो क्या होगा क्या नहीं होगा।
बिल्कुल बिल्कुल। जी।
और जिस हिसाब का जो मौसम अपने बदल रहा है उसमें वो कभी नहीं टिक पाएगा। बाकी जो अच्छी कंपनियों के आप बीज लेके आते हो, चाहे राशि है, चाहे आपका टाटा रैलीज है, अजीत है, अंकुर है, यूएस है, जो भी अच्छी जो कंपनी है जो एक गवर्नमेंट से अप्रूव लेके सारा काम कर रही है, उनका इतना होता है।
जी। मक्को है। हम्म। जी।
अभी अभी आपको दिख पा रहा है, देखो ये इंसेक्ट पेस्ट अपने भी आप कैसे उसको रोकते हैं, कैसे चीज़ें करते हैं।
जी।
बाकी जो ये क्लेम करते हैं इतनी हाइट होगी, इतने पत्ते होंगे, ये वो सब आपको देखने को मिलता है, चाहे कुछ भी हो।
जी।
और उसका एक सिस्टम है, उस सिस्टम में पूरा आपको चीज़ें दे, उनका कोई सिस्टम नहीं है ना, उनका कोई जवाबदेही है, कौन उनके जवाबदेही देगा आपको।
जी। जी। अब लास्ट में हम डिस्कस कर रहे थे, वीडियो बहुत लंबी होगी, फार्मर का टाइम बहुत ले लिया हमने, उन्होंने नीचे सवाल भी बहुत किए होंगे, आप समय निकाल के पूरे उनके क्वेश्चन का आंसर।
हम्म। हाँ हाँ नहीं नहीं, मैं एक एक आपको, मैं आपका नंबर भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में बता भी देता हूँ।
जी।
मेरा नंबर है नब्बे छः सौ बयासी अस्सी तीन सौ दस।
जी। ओके।
तो इस पर आप जब मर्जी मेरे से कर सकते हो।
हाँ, नहीं तो आप वीडियो अपलोड होने से 24 घंटे बाद जितने भी कमेंट आएंगे आप उनका रिप्लाई थोड़ा समय का निकाल के कर लीजिए।
हाँ ना मैं सबका रिप्लाई, ना मैं आपको सबका रिप्लाई करूँगा जो।
अब हमने चारों प्लॉट देख लिए, ठीक है, और ड्रिप पे cotton लगा हुआ है, एक ही वैरायटी लगी हुई है, अलग अलग तरीके, चार तरीके से लगी हुई है।
ठीक है। हाँ ड्रिप पे लगाओ, एक वैरायटी है, चार तरीके से लगा।
अब चारों तरीके से अब के दिन जब हम वीडियो बना रहे हैं, कौन सी जो प्रैक्टिस है वो आप फार्मर के लिए बताना चाहेंगे कि इसमें अच्छा जा रहा है?
हाँ हाँ सबसे पहले मैं इसको रखूँगा, जो कि पोली मल्चिंग, इसके अंदर कागज़ जो बिछा के पूरा, ये बिल्कुल लेटेस्ट चीज़ें हैं, सबसे बेस्ट रिजल्ट है वो अभी तक इसका है।
जी, मतलब ये लेटेस्ट साइंस यूज़ है। जी, बीच में जाइए, इसकी हाइट, टोटल हाइट दिखाइए।
पूरा टोटल अभी इसकी हाइट देख सकते हैं। थोड़ा इस हाइट को आप कम, क्योंकि मैं बिल्कुल डोली के बीच में ही है, क्यारियों के बीच, इनके डोलियों के बीच में हूँ, तो थोड़ा हाइट मेरे से ज़्यादा दिखेगी, पर एक्चुअल में अगर हाइट की बात करूँ तो लगभग ये इतनी है।
जी हाँ, दो चार प्लांट में आप बॉल सेटिंग भी दिखा दीजिए, जैसे इसमें देखिए बहुत मज़ेदार बॉल सेटिंग है।
इसमें पूरा बोल सेट देखिए पूरा। और मैं सभी किसानों को इस वीडियो के थ्रू अनुरोध करूँगा कि जो भी कपास से जुड़े जो भी लोग हैं, चाहे बीज कंपनी के हैं, पेस्टिसाइड कंपनीज़ के हैं, चाहे जो कपास से रिलेटेड कोई भी अपना बिजनेस करते हैं या टेक्सटाइल के जो भी लोग हैं और जो किसान हैं, मैं सबसे अनुरोध करूँगा कि आप यहाँ आइए।
हम्म,
ये गिंदड़ा के अंदर है, तहसील इसकी रानिया लगती है, ज़िला सिरसा लगता है, वहाँ आइए। मेरा नंबर अभी आई सक आपकी स्क्रीन पे दिख ही रहा आपको, इस पर कॉन्टैक्ट करके भी आप अपॉइंटमेंट अपनी बुक करके और आप आ सकते हैं। और इसको आप आंखों से देखिए, बताना एक अलग चीज़ होती है, आप आके देखिए, मैं आपको कहता हूँ भी आपको एक नई ऊर्जा मिलेगी भी हाँ कपास में अभी जान है, वो वाला मामला नहीं है जो आप सोच रहे हैं।
जी जी
और आपको ये मुझे लगता है वो उम्मीद खत्म हो जाएगी यार नया बीटी कब आएगा, आप बोलोगे नया बीटी तो आता रहेगा जब मर्जी आए, हमने ये काम ही करना है।
बिल्कुल बिल्कुल। जी जी, मैंने मैंने देखा है एडवांस, आइए आप बाहर आइए, जो एडवांस फार्मर होते हैं ना, एडवांस फार्मर जो रिस्क भी ले लेते हैं अपने लेवल पे, ठीक है। तो ये ड्रिप वाली जो खेती है कई फार्मर के लिए नहीं होगी, लेकिन कोई गवर्नमेंट इसके लिए अभी आपकी ही वीडियो को देख के कोई जहाँ आप रिकमेंडेशन करेंगे, या आप, आपकी गवर्नमेंट बॉडी से मीटिंग होती है तो आप ड्रिप को सब्सिडाइज भी करवाना चाहेंगे?
हम तो अभी सब्सिडाइज तो वैसे सब्सिडी चल रही है, अगर आप गवर्नमेंट पोर्टल पे जाके चेक करो, हाँ अलग अलग स्टेट में अलग अलग कुछ चल रही है, पर सबसे बड़ी बात है कि
हाँ, ये अलग अलग स्टेट का सीन अलग अलग है। हम्म, हम्म। नहीं, कल अकेली सब्सिडी से काम नहीं चलता, फार्मर में गाइडेंस तो चाहिए, नहीं टेक्निकल काम है ये।
वो हाँ मैं वही चीज़ कह रहा हूँ भी अभी तक क्या कि सब्सिडी मिल रही थी, टेक्निकल गाइडेंस किसान को नहीं थी।
हाँ।
तो जिन किसानों ने ड्रिप लगा रखा अपने खेतों के अंदर, जिन्होंने वाटर टैंक बना रखा है, मैं उन किसानों से स्पेशली कहूँगा भी आप आइए, पहले इसको आप इस सीजन में देखिए, देखिए अब देखिए चुगाई के टाइम देखिए, पर आना अब एक बार आइए, क्योंकि आप अगर बाद में आ रहे हो तो आपको ये वाला जो चीज़ है वो नहीं देख पाओगे।
हम्म। हम्म। करना बाद में।
जब अब देखो क्या रहा, बाद में क्या रहा, उसके लास्ट टाइम पे क्या रहा, तो मैं कहता हूँ दो से तीन विजिट आप करिए, इसको पूरा देखिए, फिर आपको हम बिल्कुल सीजन के एंड में बताएंगे हमने क्या कुछ किया, कैसे, टेक्निकल गाइडेंस हम पूरी देंगे किसान को।
हम्म। जी, जैसे चौदह मई को लगा है तो ऐसा लग रहा है कि चौदह नवंबर को इसका टाइम पीरियड पूरा हो जाएगा, ठीक है।
हाँ
अगर हम थोड़ा बहुत चलो आगे पीछे भी मान लें, इसका अच्छा मौसम रहता है, दोबारा दोबारा फ्रूट लेता है, तो ये नवंबर नवंबर में तो खेत खाली हो ही जाएगा।
हाँ, हम इसको जितना एक रूटीन में जो किसान जब खेत खाली करता है उसी टाइम इसको खाली करेंगे, कुछ भी एक्स्ट्रा नहीं करने वाले इसके अंदर।
हम्म। हाँ, जैसे हमने पूरा पूरा सिस्टम कंट्रोल रखा है इसमें, बाहर का तो कुदरत के हाथ में है, नीचे वाला जो ड्रिप के माध्यम से जा रहा है, पानी ज़्यादा नहीं देना, पानी कम नहीं रखना, खाद पूरा, तो मतलब इसके एक अगर एक इसके पेड़ के ऊपर, इस प्लांट के ऊपर पचास टिंडे भी बन जाते हैं और ढाई तीन चार पाँच ग्राम तक भी बन जाते हैं।
हाँ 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 पूरा ड्रिप के पूरा पानी देना है, पूरी प्रॉपर खाद देनी है।
तो मुझे लगता है कि इसकी एवरेज तो फिर बहुत अच्छी आनी चाहिए।
मतलब हम, मैं कम से कम आपको बता रहा हूँ भी बारह से पंद्रह कुंटल हम मान रहे हैं, बाई चांस मौसम ख़राब होता है, कुछ दिक्कतें आती तो मान रहे हैं इतना हम इसके अंदर से निकालेंगे।
हम्म, जी।
अगर आज के समय में बारह से लेकर पंद्रह कुंटल आएगा तो मान के चलिए सब फसलों के ऊपर, चाहे धान हो कुछ भी हो, सबसे ऊपर निकलने वाला है।
जी।
और cotton तभी इसमें बारह कुंटल निकलेगा तो cotton की क्वालिटी भी अच्छी हो, क्वालिटी अच्छी होगी तो सात हज़ार से नीचे नहीं बिक, जो एम एस पी उस पर तो बिके बिकेगा आपका।
नहीं, मैं ये स- समझता हूँ अगर तीन क्विंटल क्वालिटी रहती है, क्वांटिटी रहती है तो लेबर भी उसको नहीं चुकती है और मूल्य देने वाला भी उसको मूल्य नहीं देता और उसको पता है इसमें कोई बड़े सीड अच्छा नहीं है, इसमें फाइबर अच्छा नहीं है, इसमें वाइटनेस अच्छी नहीं है, वो वो फिर आगे भी उसने माल देना है, उसकी क्वालिटी भी वो तैयार नहीं कर पाएगा।
हाँ हाँ हाँ।
तो मतलब इसका फ्यूचर लंबे टाइम के लिए फिर ख़राब होता है।
नहीं, मैं सभी किसानों को ये कहना, आपने सारी चीज़ें देखी, अब आपको सिर्फ एक मैं इंपॉर्टेंट चीज़ कहना चाहूँगा भी चाहे कोई भी खेती आप करो, खेती को एक अच्छे लगन के साथ करो, एक अच्छी साइंस के साथ।
जी।
वो वाला समय अभी निकल चुका है कि दिन महीना फिक्स होता था, इस दिन ये डालना है, इतनी यूरिया डालनी है, सही समय पे सही दवाई डालो, रिजल्ट आपको देखने को मिलेगा।
जी।
और मैं गारंटी दे सकता हूँ भी कभी हो ही नहीं सकता भी आप कामयाब ना हो। और रही बात सुंडी की, सुंडी से डरने की ज़रूरत नहीं है किसान भाइयों।
जी।
सुंडी अभी आपने हम देख पा रहे कि सुंडी आती, हम आपको यहाँ प्रगट सिंह जी को नहीं बुलाते, किसी को नहीं बुलाते, हम कहते हैं यार बाद में हमारा नाम खराब होगा, पर ऐसा कुछ भी नहीं है।
जी। हाँ।
सुंडी अगर इसमें आएगी तो समय रहते इसका हम कंट्रोल करेंगे, और जो कंट्रोल किससे करेंगे, जो अभी आप जो चीज़ का यूज में लेके आ रहे हो उसी से ही कंट्रोल करेंगे, अलग से कुछ नहीं करने वाले हम इसके अंदर।
हाँ जी। जी, मतलब वो ऐसी कोई स्प्रे नहीं करने वाले जो भी मार्केट में आई नहीं।
हैं भी कुछ हो ना ऐसी चीज़ कर दें जो मतलब कहीं से निकाल के कितना खर्चा, वो वाला मामला नहीं है जिसमें।
ਜੀ। ਜੀ। ਕਿਸਾਨ ਭਰਾਵੋ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਚਾਰੇ ਤਰੀਕਾ ਨਰਮਾ ਦਿਖਾਇਆ। ਮਾਫੀ ਮੰਗਦਾ ਕਿ ਵੀਡੀਓ ਬਹੁਤ ਲੰਬੀ ਹੋ ਗਈ ਤੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੀ ਪੇਸ਼ੈਂਸ ਦੀ ਵੀ ਦਾਦ ਦਿੰਦਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੀ ਵੀਡੀਓ ਨੂੰ ਦੇਖਿਆ। ਹੁਣ ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਜਬ ਕਮੈਂਟ ਕਰ ਲਿਓ, ਤੁਸੀਂ ਸਮਾਂ ਕੱਢ ਲਿਓ। ਆਪਾਂ ਆਪਦੇ ਬਹੁਤ ਕੀਮਤੀ ਰੁਝੇਵਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਯਾਰੀ ਦੋਸਤੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੜੀ ਦੂਰ ਤੱਕ ਚੱਲ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ, ਘੁੰਮਣ ਵੀ ਚਲੇ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ। ਆਪਣੀ ਖੇਤੀ ਲਈ ਵੀ ਥੋੜ੍ਹਾ ਘੁੰਮੋ, ਇਸ ਪਲੇਟ ਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰ ਦੇਖ ਲਓ। ਮੇਲੇ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖਣ ਜਾਂਦੇ ਹੋ, ਮੇਲਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੈਨ ਕਾਪੀਆਂ ਤੁਸੀਂ ਪੋਸਟਰ ਵਗੈਰਾ ਇਕੱਠੇ ਕਰਕੇ ਲਿਆਂਦੇ ਹੋ। ਆਹ ਫਸਲ ਤੁਹਾਡੇ ਹੁਣ ਸਾਹਮਣੇ ਹੀ ਖੜੀ ਹੈਗੀ ਆ। ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਫਸਲ ਚੰਗੀ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਲਈ ਤਾਂ ਚੰਗੀ ਮਾੜੀ ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਤਾਂ ਟਰਾਇਲ ਕਰਨਾ ਸੀ ਕਰ ਲਿਆ। ਆਪਣੇ ਲਈ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ, ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦਾ ਭਵਿੱਖ, ਆਪਣੇ ਘਰ, ਆਪਣਾ ਸਾਰਾ ਨੂਣ ਮਿਰਚ ਇਹਦੇ 'ਤੇ ਚੱਲਣਾ ਹੈਗਾ। ਅਗਰ ਆਪਣੀ ਫਸਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਰਿਸਕ ਆਈ ਹੋਈ ਹੈ, ਮਾਰਕੀਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨੈਗੇਟਿਵਿਟੀ, ਪੋਲਿਊਸ਼ਨ ਥਾਟਸ ਚੱਲ ਰਹੇ ਹੈਗੇ ਆ, ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਥੋੜ੍ਹਾ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਹੋਰ ਇੰਟਰੈਕਸ਼ਨ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਆ। ਇਹ 'ਤੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਖੋਪੜੀਆਂ ਕੰਮ ਕਰਨਗੀਆਂ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਵੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵਧੀਆ ਇੰਪਰੂਵਮੈਂਟ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈਗੀ ਆ। ਪਾਣੀ ਦੀ ਵੀ ਘੱਟ ਪਾਣੀ ਦੀ ਵੀ ਖੇਤੀ, ਇਹਨੂੰ ਇੱਕ ਵੀ ਪਾਣੀ ਨਹੀਂ ਲੱਗਿਆ ਨੱਕੇ ਵੱਢਵਾਂ, ਸਾਰਾ ਡ੍ਰਿਪ 'ਤੇ ਲੱਗਿਆ ਜੀ।
ना ना कुछ भी नहीं, ड्रिप से पानी चल रहा है रूटीन में। पानी जो पीछे इसके खेत और लगा उससे खाद इसमें कम डाली है उन्होंने अभी तक, उसके अंदर मैं मान सकता हूँ भी आधा बैग यूरिया डाल दिया।
ਜੀ। ਜੀ।
आधा बैग के अंदर आप कैलकुलेशन करोगे ना पूरी एक एकड़ के हिसाब से, उससे कम इसके अंदर यूरिया मैंने डाली है।
ਜੀ। ओके।
फॉस्फोरस बिल्कुल कम डाली है, जो रूटीन में जो किसान डालते हैं उससे, चाहे कोई डीएपी बिजाई कर रहा है, कोई सुपर की बिजाई कर रहा है, उससे कम हमने सब कुछ डाला है।
जी जी। जी। जी, आप अब एंड में तो हम देख सकते हैं ना कॉस्ट ऑफ कल्टीवेशन क्या गया इस प्लॉट में।
हाँ, वो मैं आपको पूरा सीजन के अंदर सब चीज़ें आपको बताएंगे भी हमने क्या किया।
हाँ बिल्कुल।
और इसका हमारा एक ही उद्देश्य है इस डेमो का, भी कपास को एक नई ऊर्जा हमें कैसे देनी है, और ये एक वो दिखाने के लिए, एक आईना दिखाने के लिए भी कपास में अगर आप सही ढंग से कर रहे हो तो कपास मुनाफे की खेती है, कपास को मत छोड़िए।
बिल्कुल। जी। जी।
दिक्कतें हर एक चीज़ में आएगी और आती रहेगी।